गाइस, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप कैसे OKX के अंदर authenticator app को ऐड कर सकते हैं या आप कैसे अपने गूगल authenticator को अपने OKX account के साथ लिंक कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है। आपने सबसे पहले जाना है OKX में, देन आपने जाना है प्रोफाइल एंड सेटिंग्स में। प्रोफाइल एंड सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का, तो आपने जाना है सिक्योरिटी में। एंड सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेशन मेथड्स के अंदर ऑप्शन मिलता है authenticator app का। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसके सामने लिखा है नॉट सेटअप, तो आपने इसके ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद आपने इसको कंटिन्यू करना है, link authenticator app. And continue करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं enter the following setup key, तो आपने इस की को कॉपी करना है यहाँ से। एंड कॉपी करने के बाद आपने सिंपली जाना है अपनी गूगल authenticator app में। गूगल authenticator app के अंदर आपने यहाँ पर एंटर अ सेटअप की के ऊपर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद आपने आ, आपके पास नेक्स्ट स्टेप आएगा नेम एंड की का, तो आपने नेम टाइप करना है जिस नाम से भी आप सेव करना चाहते हैं, एंड आपने देन की वहां पर पेस्ट करके सेव कर लेना है। ठीक है, तो सेव करने के बाद आपके गूगल authenticator के अंदर आपका जो अकाउंट है वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपने दोबारा आना है OKX में, एंड OKX में आने के बाद आपने यहाँ पर इसको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा फ़ोन ऑथेंटिकेशन, तो आपने वेरीफाई करने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर एक कोड सेंड करना है यहाँ से, एंड देन उसका ओटीपी कोड आपने यहाँ पर पुट करना है। उसके बाद आपने authenticator app से कोड कॉपी करना है एंड यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपने इसको सबमिट करना है, तो आपका जो अकाउंट है वो आपके गूगल authenticator के साथ लिंक हो जाएगा, राइट। तो आप इसी तरह अपने OKX account के अंदर गूगल authenticator को ऐड कर सकते हैं या लिंक कर सकते हैं। एंड आज की वीडियो में बस इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.